Everyone, welcome in Soni educational coaching centre. Today we are doing ई की मात्रा। आज हम कौन सी ई की मात्रा कर रहे हैं? आज हम करेंगे बड़ी ई की मात्रा। हमने ए में पढ़ा, ए की कोई मात्रा नहीं होती, आ की मात्रा को हम पढ़ चुके हैं, ये है ई। हम ई की मात्रा को पढ़ चुके, आज हम पढ़ेंगे बड़ी ई। इसको करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। ये है ई और ये है ई। इन दोनों की जो मात्राएं होती हैं, आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि अगर हमने लाइन लगाई तो छोटे बच्चे आगे आएंगे, बड़े पीछे जाएंगे। इसी तरीके से जो छोटी की मात्रा होती है वो वर्ण से पहले आती है और बड़ी की मात्रा वर्ण के बाद में आती है। तो आज हम कर रहे हैं बड़ी की मात्रा। हम इसको बड़ी की मात्रा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जिस तरीके से बड़े को बोलने के लिए हम सम्मान देते हैं, उसी तरीके से बड़ी ई की मात्रा को बोलने के लिए हमें थोड़ा सा जोर लगाना है और अक्षर को जोर लगा के हमें बोलना है। जैसे हम यहाँ से शुरू करेंगे, ये बनेगा हमारा की, खी, गी, घी। इसकी मात्रा नहीं आएगी। बोल के देखो, की, खी, गी, घी। ची, छी, जी, झी। इया के मात्रा नहीं आएगी। टी, ठी, डी, ढी, अणे को मात्रा नहीं आएगी। ती, थी, दी, धी, नी। जब भी हम इसका उच्चारण करेंगे तो बड़ी ई की मात्रा का उच्चारण हमेशा कैसा आता है, जैसे हम किसी चीज़ को प्रेशराइज कर रहे हैं, जैसे की, खी, गी, घी, ची, छी, जी, झी, टी, ठी, डी, ढी, ती, थी, दी, धी, नी। पी, फी, बी, भी, मी। अब आप एक चीज़ देखना, जो भी मैंने मात्राएं लगा रखी है वो एक्यूरेट तरीके से उस जगह पे लगा रखी है जो हमारे वर्ण का साइन है। जैसे हमारा तय यहाँ है तो ये मात्रा मैंने ना तो आपको मात्रा को इस तरीके से, ना ही हमें टेढ़ा मेढ़ा ऐसे लगाना है, हमें मात्रा को बिल्कुल सीक्वेंस तरीके से लगाना है। जैसे हम ई की लगाते हैं इस मात्रा से यहाँ तक, ई, री, ली, we, she. यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखना, स शलगम के साथ एक मात्रा ऑलरेडी है, इसके साथ ही तो ये स शलगम बनेगा। जब हम इसको मात्रा लगाएंगे तो अलग से लगानी है हमें। कुछ बच्चे क्या करते हैं, अगर ऐसे सी लिखा हुआ तो इसके ऊपर ऐसे ही मात्रा रिटर्न कर देते हैं, ये हमारा रॉन्ग है। सी, she, सी, ही। ये हमारी है बड़ी ई की मात्रा। आप जोर लगा के बोल के देखो, की, खी, गी, घी, ची, छी, जी, झी, टी, थी, डी, ढी, ती, थी, दी, धी, नी, पी, फी, बी, भी, मी, यी, री, ली, वी, सी, she, सी, ही। अब देखते हैं हम इसके कुछ वर्ड। लाइक this, की, ले, कील, दी, ने, दीन। अब यहाँ पे अगर मैं इसको छोटी की मात्रा लगा के बोलूँगी तो ये बनेगा दिन, क्योंकि इस मात्रा की जो आवाज़ है वो कैसी आती है, छोटी आती है, दिन। और ये क्या है, दीन। ची, ले, चील। अगर मैं इसको छोटी की मात्रा लगा देती हूँ तो ये बनेगा चिल। फिर ये चील नहीं बनेगा, ये बनेगा चिल। नील, नीता, साड़ी, पानी, दानी, मा, मी, चा, ची, दा, दी, दादी, गाड़ी गाड़ी। इस तरीके से आप नए नए शब्द लिखिए और इनको बोलने की कोशिश कीजिए।